आप केवल ये सोच रहे हो कि इन चीजों के प्रयोग से आपके जीवन को नुकसान हो सकता है। जैसे कि अगर आप खाद या कीटनाशक खाते हैं तो ये आपके जीवन को नुकसान पहुंचाते हैं। इस विशेष फल में कितने ज्यादा सूक्ष्म पोषक तत्व होंगे, उसकी वजह से ये फल आपके स्वास्थ्य को कितना ज्यादा फायदा पहुंचाएगा। लगभग हर देश में लोग इन तत्वों की कमी के शिकार हैं, केवल इस वजह से कि ये तत्व वहां की मिट्टी में नहीं है, इसलिए ये तत्व वहां उनके भोजन में नहीं है। अभी जब बाजार में उपज आती है, मान लीजिए अगर आप बाजार जाते हैं तो वे कहते हैं कि ये सेब जैविक है, तो दूसरे सेब क्या हैं? क्या वे अजैविक हैं? क्या ऐसी चीज होती है?
Inorganic. Is there such a thing?
तो अभी ये बहुत ही जटिल काम है ये जांचने की कोशिश करना कि इस सेब के अंदर कितनी खाद है, कितने कीटनाशक या कीड़े मारने की दवाइयां हैं। मेरा विश्वास कीजिए ये एक असंभव काम है, क्योंकि आप किस दिन इसका प्रयोग कर रहे हैं। जब इसमें फूल आ रहे थे तब आपने इसका प्रयोग किया, जब ये एक छोटा फल बन गया तब आपने इसका प्रयोग किया, जब ये एक बड़ा फल बन गया था तब आपने इसका प्रयोग किया, किस मौसम में आपने इसका प्रयोग किया, क्या उस दिन बारिश हो रही थी, क्या उस दिन धूप निकली हुई थी। ये सभी बातें निर्धारित करती हैं कि वास्तव में ये कितनी मात्रा में उपज के अंदर गया है। वास्तव में चीजों के बारे में नहीं, बल्कि आप ये सोच रहे हो कि इन चीजों के प्रयोग से आपके जीवन को नुकसान हो सकता है। जैसे कि अगर आप खाद या कीटनाशक खाते हो तो ये आपके जीवन को नुकसान पहुंचाते हैं। ये इस तरह से है कि आपको फल के बारे में चिंता है लेकिन जड़ों के बारे में कोई चिंता नहीं। मूलभूत सिद्धांत ये है कि मिट्टी में जैविक तत्व होने चाहिए, क्योंकि वही सूक्ष्म जीवों का भोजन होता है। इसके बिना हम उन्हें भूखा मार रहे हैं। अगर हमने उन्हें भूखा रखा तो एक दिन वो हमें भूखा रखेंगे, बस सवाल केवल समय का है। तो अभी मुद्दा ये है कि मिट्टी के जीवों को जिंदा रखा जाए, क्योंकि अगर वे जिंदा रहते हैं तभी हम जिंदा रहेंगे, क्योंकि हम केवल उन जीवों के परिणाम स्वरूप ही हैं।
It's alive. Stay alive, we will all be alive of even in terms of evolution.
यहाँ तक कि विकास के संदर्भ में भी हम केवल उनके ही परिणाम स्वरूप हैं।
So, when the fruit or the vegetable comes, instead of marking it and whatever else there is,
तो जब बाजार में फल या सब्जी आए, उस पर जैविक होने का निशान लगाने की जगह और उसके अलावा जो भी है, अगर आप उस पर निशान लगाएं कि ये फल ऐसे खेत से आया है जिसका जैविक तत्व तीन प्रतिशत है।
this
अब यहाँ पर इतना विज्ञान है जो आपको बता सकता है कि अगर मिट्टी में जैविक तत्व की मात्रा तीन प्रतिशत है तो इस विशेष फल में कितने ज्यादा सूक्ष्म पोषक तत्व होंगे, उनकी वजह से ये फल आपके स्वास्थ्य को कितना ज्यादा फायदा पहुंचाएगा, आपके स्वास्थ्य को खराब होने से रोकने के लिए कितनी सारी चीजें हो सकती हैं।
which has now there is enough science to organic content in the soil is three percent. What are the extra micronutrients this has? What are the health it will give you? What are the will happen to you in terms of ill health?
ये सब विज्ञान पहले से ही यहाँ है कि शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य दोनों हम जो सूक्ष्म पोषक तत्व खाते हैं उससे जुड़े हुए होते हैं।
All this whole is very connected
अभी हम एक महामारी से गुजरे हैं, आपको किसी महान वायरस विज्ञानी से सलाह लेने की जरूरत नहीं है।
Right now we've been through you don't need If you ask
अगर आप किसी सामान्य डॉक्टर से पूछेंगे तो वो आपको बता देंगे कि अगर आपके अंदर vitamin A, B six, B twelve, folate, iron, zinc, magnesium की कमी है तो आप फेफड़ों के संक्रमण के लिए बहुत ज्यादा संवेदनशील हो जाएंगे।
they will tell you, lacking vitamin A, B six, B twelve, folate, iron, zinc, magnesium, more susceptible to respiratory.
ये बात सभी जानते हैं। अगर आप इसे दुनिया में कहीं भी देखें, लगभग हर देश में लोग इन तत्वों की कमी के शिकार हैं, केवल इसलिए कि ये तत्व वहां उनकी मिट्टी में नहीं है, इसलिए ये तत्व वहां उनके भोजन में भी नहीं है।
This is a known thing. And in the world, almost in every country, people are deficient only because it's not in the soil, it's not there in
अब मैं ये कहने की कोशिश नहीं कर रहा कि अगर मिट्टी अच्छी होती तो महामारी नहीं हुई होती। निश्चित रूप से इसकी वजह से इतना भय का माहौल नहीं हुआ होता जितना कि हुआ था, अगर हमारा शारीरिक संगठन मजबूत होता। और मजबूत शारीरिक संगठन का बनना एक दिन का काम नहीं है और ये जिम जाने से नहीं बनता है। ये बनता है सही तरह का भोजन खाने से और भोजन के द्वारा मिट्टी से जुड़े रहने से या किसी दूसरे तरीके से। अगर वो दूसरा तरीका संभव नहीं हुआ तो, क्योंकि हम शहरों में रहने वाले लोग हैं, लेकिन कम से कम भोजन में ये तत्व होने चाहिए।